प्रतेग पतपर दूसरे पत के विशे में कोई निण्ने करना ही पड़ता है और निण्ने आपना प्रभाव छोड़ जाता है आज किये गए निर्णे भविष्य में सुख अत्वा दुख निर्मित करते हैं ना केवल अपने लिए अपने परिवार के लिए आने वाली पीडियों के लिए जब कोई दुविधा सामने आती है तो मन व्याकुल हो जाता है अनिष्टय से भर जाता है निर्णे का वो शण युद बन जाता है और मन बन जाता है युद भूमी अधिक्तर निर्णे हम दुविधा का उपाय करने के लिए ने केवल मन को शान्त करने के लिए लेते हैं पर क्या दौड़ते हुए भोजन कर सकता है नहीं तो क्या युद से जूचता हुआ मन कोई योग्य निर्णे ले पाएगा वास्तव में शान्त मन से जब कोई निर्णे करता है तो अपने लिए सुखत भविश्य बनाता है किन्तु अपने मन को शान्त करने के लिए जब कोई निर्णे करता है तो वो विक्ति भविश्य में अपने लिए काटो भराग होता है